उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के गेट नंबर दो पर आज विशाल धरना प्रदर्शन होने जा रहा है। 11 बजे तक अभ्यर्थी पहुँच जाएँगे और अभ्यर्थियों की संख्या दस हजार से अधिक बताई जा रही है। आपको बता दिल्ली से अभ्यर्थी आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश के हर जिले से अभ्यर्थी आ रहे हैं, बिहार से अभ्यर्थी आ रहे हैं और अभ्यर्थियों का कहना है जब तक नॉर्मलाइजेशन खत्म करने को लेकर आधिकारिक रूप से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग नहीं बता देगा, एक शिफ्ट में परीक्षा नहीं करा देगा, तब तक हम रुकने वाले नहीं हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं अभ्यर्थियों की तस्वीर। मेरे द्वारा ट्वीट भी किया गया था, कुछ से अभ्यर्थी रात में निकले थे और आप इस तस्वीर को देखकर आकलन कर सकते हैं कि इसी तरह से झुंड में अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के गेट नंबर दो पर पहुंचेंगे। टेक्स्ट बुक के द्वारा एक सेल लगाया गया है जिसका नाम है FUTURE OFFICER SALE। इस सेल के माध्यम से आप अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर कर पाएंगे। इतना बेहतर कि परीक्षा में बैठने के बाद इस बात का एहसास आपको नहीं होगा कि पेपर कठिन है। अगर आपने मेहनत से तैयारी कर दिया तो आपका सिलेक्शन होना निश्चित है, आपको गवर्नमेंट जॉब मिलना निश्चित है। एसएससी, बैंकिंग, रेलवे किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, लेखपाल भर्ती परीक्षा या यूपी ट्रिपल एस सी की कोई भी भर्ती परीक्षा हो, यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा, दरोगा भर्ती या फिर कोई भी भर्ती परीक्षा हो, आठ सौ से ज़्यादा भर्ती परीक्षा की मैं बात कर रहा हूँ, आसानी से इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से तैयारी कर पाएंगे, वह भी पूरे एक साल के लिए। छः सौ पंद्रह रुपये में एक साल आप तैयारी कर पाएंगे। आरसीएन कूपन कोड का यूज़ करने पर आपको बा-, बारह प्रतिशत का डिस्काउंट मिलेगा। हाँ, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपका पैसा भी रिफंड कर दिया जाएगा, ऐसा टेक्स्ट बुक का कहना है। तो आप अपनी तैयारी को बेहतर करें, चार चांद लगाएं, सिलेक्शन ने सरकारी नौकरी लें और पैसे को रिफंड कराएं और अपनी ज़िंदगी बनाएं, क्योंकि इससे अच्छा प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलेगा। बीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं, तीन लाख से ज़्यादा की नौकरी लग चुकी है। अगर आप भी अपने सपने को साकार करना चाहते हैं तो देर मत करिए, अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए। ऑफर सीमित समय के लिए है। और मैं आपको यह भी सचेत करना चाहता हूं कि शासन प्रशासन टाइट है, संख्या बल अधिक रहेगा तो शासन प्रशासन कुछ नहीं कर पाएगा। शांतिपूर्वक आपको अपनी बात सरकार तक पहुंचानी है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव से कहनी है। सचिव अगर नहीं मानते हैं तो क्यों नहीं मानेंगे, अगर नहीं मानते हैं तो अभ्यर्थी शंका भी कर रहे हैं, कुछ तो गड़बड़ झाला है। अब उस गड़बड़ झाला से निकलने के लिए कठिन परिश्रम करना पड़ेगा और लगातार प्रदर्शन करना पड़ेगा, चाहे पीसीएस के अभ्यर्थी हों चाहे आरओ आरओ के अभ्यर्थी हों। अगर एक शिफ्ट में परीक्षा चाहते हो और आप चाहते हो कि आरओ आरओ की परीक्षा और पीसीएस की परीक्षा पारदर्शी तरीके से हो, नॉर्मलाइजेशन का झंझट ना रहे तो आप शांतिपूर्वक अपने बल को बढ़ाते रहें, अन्यथा नॉर्मलाइजेशन एक बार लागू हो जाने के बाद आप किसी भी कीमत पर उसे हटवा नहीं पाएंगे। अब कई जिलों में तो सेंटर बना ही दिए गए हैं, तो कुछ और सेंटर बनाकर क्यों नहीं एक दिन परीक्षा करा दिया जाए। साथ साथ प्रदर्शन को लेकर अभ्यर्थी कोचिंग संचालक से मिले, अभ्यर्थियों ने अपील की आप लोग मेरा साथ दीजिए, लेकिन ऊपर से प्रेशर आ गया, शासन स्तर पर प्रेशर आ गया, जिसके कारण कोचिंग संचालक जो है क्या कह रहे हैं, उनकी मीटिंग के दौरान क्या हुआ। महाकुंभ को लेकर पुलिस लाइन स्थित त्रिवेणी सभागार में पुलिस अधिकारियों की कोचिंग संचालकों के, के साथ बैठक हुई थी, आपको मालूम होगा। अध्यक्ष संघ जो है, जो बैठक कोचिंग संचालकों एसोसिएशन के अध्यक्ष संघ जो बैठक हुई, उसमें प्रतियोगी छात्रों की ओर से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर प्रस्तावित धरना प्रदर्शन को लेकर संचालकों ने कहा कि कोचिंग संस्थान सोमवारों को भी संचालित होंगे, वह किसी भी छात्र आंदोलन का समर्थन नहीं करते हैं। इस तरह की बातें आज के समाचार पत्र में इसलिए लिखी गई हैं जिससे अभ्यर्थी भटक जाएं। और मैं आपको बताना चाहता हूं, चाहे अध्यक्ष हों चाहे जो हों, कोचिंग कोचिंग अभ्यर्थियों की बदौलत चलती है। आप यहाँ एडमिशन लेते हैं और जब उनका कैरियर ही नहीं बन पाएगा, उन्हें अपने अपने चयन के आस ही नहीं रह जाएगा, तो भैया आप यहाँ एडमिशन काहे लेंगे, क्यों लेंगे, क्या रीज़न है? तो कोचिंग संचालन को थोड़ा अपने बुद्धि विवेक से सोचना चाहिए और अभ्यर्थियों का साथ देना चाहिए। यहाँ पर कोई दंगा फसाद होने नहीं जा रहा है, शांतिपूर्वक अपने हक की मांग करने जा रहे हैं। हर कोई अपने हक की मांग कर सकता है, तो कोई भी घर में छुप कर ना बैठे, बाहर निकले, अपने हक की मांग करे। बिना हक की मांग के आपके किसी भी काम को सरकार पूरा ना करेगी, ना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पूरा करेगा। जब व्यक्ति आगे बढ़ता है तो उसको रोकने के लिए कई हथकंडे अपनाए जाते हैं, जिस प्रकार से कोचिंग संचालकों का नाम लेकर हथकंडा अपनाया गया है। तो आपकी सफलता तय है, आपको जीत मिलेगी, परंतु आपको निराश नहीं होना, लगातार लड़ते रहना है। आपको सफलता मिलने से कोई नहीं रोक सकता है। आप सफल होंगे और आपकी परीक्षा एक दिन होगी, चाहे तिथि में परिवर्तन करें या सात या आठ को परीक्षा करें, इनकी मर्जी, ये चाहे जैसे करें। और आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में भी कुछ बैठकें हो सकती हैं जो गुप्त हो सकती हैं, आपको पता भी नहीं चल सकता है। कल ही मेरे द्वारा बताया गया है, क्योंकि आपका भीड़ देखकर आज दहल ही जाएंगे, इनके पसीने छूटने वाले हैं, देख लेना।
NEET UG को लेकर आपको मालूम होगा कि कई सिफारिशें की गई हैं, एज लिमिट को लेकर भी बात है, जो आउटसोर्सिंग पर लोग वर्क करते हैं उन्हें निकालने की बात है, परमानेंट करने की बात है, हाइब्रिड मोड से परीक्षा कराने की बात है, परीक्षा कई शिफ्टों में कराया जाए, नियमित अधिकारियों की तैनाती की जाए इत्यादि की बात कही गई। अब सरकार इस पर कितना सहमत होती है देखने वाली बात है। दो चीज़ ये लागू ना करें, एक कई शिफ्टों में परीक्षा, कई अटेम्प्ट को लेकर अटेम्प्ट इनको नहीं कम करना है, दूसरा एज लिमिट, इसको छोड़कर ये कोई भी कुछ भी कर दें, कोई दिक्कत किसी भी अभ्यर्थी को नहीं है। अगर एज लिमिट लगाएंगे और कुछ भी करेंगे ऐसा, या फिर अटेम्प्ट कम करेंगे तो फिर इसका विरोध होना शुरू हो जाएगा, इसमें दो राय नहीं है। अब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भाषण आप सुन रहे होंगे। इधर उत्तर प्रदेश लोक सेवा पर अभ्यर्थी परेशान हैं। मैं ट्वीट पर ट्वीट किया हूं, आप जाकर ट्विटर हैंडल पर Rcn News Today देख सकते हैं। इनके कानों तक बात नहीं पहुंचा होगा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के कानों तक बात नहीं पहुंचा पहुंचा होगा, लेकिन इन लोग एक्शन नहीं लेना चाहते हैं, बस भाषणबाजी है। देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि झारखंड में जे एम एम, कांग्रेस और रजद की सरकार में पेपर लीक करने वाले एवं भर्ती माफियाओं को पाताल से ढूंढ निकालेंगे। अरे भैया, उत्तर प्रदेश का पहले देखो, जहां आपकी सरकार है, अभ्यर्थियों को बेचारे को धरना प्रदर्शन करना पड़ा पढ़ाई वढ़ाई छोड़ के, इसका जिम्मेदार कौन है? तब वहाँ की बात करना। चलिए, इनकी बात ही अब नहीं करेंगे, हम आगे बात करेंगे। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूँ। बिहार चुनाव से पहले 12 लाख नौकरी देने का ऐलान किया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि अगले विधानसभा चुनाव से पहले चौंतीस लो-, चौंतीस लाख लोगों को नौकरी और रोजगार मिल जाएगा। वर्ष 2020 में 10 लाख नौकरी और इतनी संख्या में रोजगार देने की बात हमने कही थी। इनमें सात लाख सत्रह हजार को नौकरी मिल गई है और 2025 चुनाव के पहले 12 लाख को सरकारी नौकरी मिल जाएगी। जबकि यह बात जो है नीतीश कुमार जी के द्वारा नहीं कही गई थी। यह बात जो है आरजेडी पूर्व मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा कही गई थी, आपको मालूम होना चाहिए। चलिए, एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूं। यूपी पुलिस परीक्षा परिणाम और डीबी को लेकर और फाइनल कब तक हो जाएगा भर्ती, इसके संबंध में देखिए। यूपी पुलिस परीक्षा परिणाम के संबंध में जो जानकारी प्राप्त हुई है और समाचार पत्र में थर्ड वीक दिया गया है, तो हो सकता है 17 से लेकर 25 के बीच में आपका परिणाम जारी हो जाए। 17 तारीख से लेकर 25 के बीच में आपका परिणाम जारी हो जाए।
आपको यह भी देखने को मिलेगा, मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूँ कि कुछ लोगों के नंबर ज़्यादा हैं, उनका चयन नहीं हुआ, कुछ लोगों के नंबर कम थे तब भी उनका चयन हो गया, इस पर आपका विरोधाभास होगा। यह सब नॉर्मलाइजेशन के कारण हुआ होगा, जो प्रश्न जो है रिमूव किए गए हैं उसके कारण इत्यादि कारण होंगे। अब आप लोग पूछ रहे हैं सर रिजल्ट तो आ जाएगा, आपने बता दिया इस तरह के माहौल बनने वाले हैं, लेकिन डीबी के साथ फाइनल कब होगा? दोस्तों फिजिकल जो है पंद्रह दिसंबर के बाद और जनवरी के प्रथम पखवाड़े के बीच में कभी भी स्टार्ट हो सकता है, यानी कि जनवरी मंथ मान लीजिए मिड, और पंद्रह दिसंबर के बाद पंद्रह जनवरी के पहले मिड में आपका फिजिकल कभी भी स्टार्ट हो सकता है, आपको नोटिस देखने को मिल सकती है। फाइनल आपका होगा मार्च के बाद, आप ट्रेनिंग में चले जाएंगे पंद्रह मार्च के बाद, हो सकता है पंद्रह अठारह मार्च के बाद आपको ट्रेनिंग में भेज दिया जाए, यानी कि जनवरी टू फरवरी आपको वेट करें, मार्च के बाद आपकी भर्ती कंप्लीट हो जाएगी, आपको ट्रेनिंग में भेज दिया जाएगा। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी आपको देता रहता हूँ। इस वीडियो को लाइक शेयर करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।